Namskar Doston, स्वागत है आप सभी का helphow यूट्यूब चैनल में। आज इस video में बात करने वाले हैं share me app use करके दूसरे फ़ोन में आप files को ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हैं, जैसे ऑडियो, video या फिर कोई files है या फिर कोई ऐप है, उसे आप दूसरे फ़ोन में कैसे आप भेज सकते हैं, आज इस video में बताएंगे। अगर आप जानना चाहते हैं तो video को देखते रहिए और video में आगे video को लाइक जरूर करें। सबसे पहले हमें अपने दोनों फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर हमें सर्च करना है share मी दोनों फ़ोन में, और दोनों फ़ोन में हमें इस ऐप को पहले इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पर ये ऐप आ चुका है, इन दोनों फ़ोनों में हमें पहले इसे इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल पर क्लिक कर देंगे। अब इसके बाद यहाँ पर ये ऐप डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर ये इंस्टॉल हो जाएगा। तो यहाँ पर हमें थोड़ा सा इंतज़ार कर लेना है। तो अब यहाँ पर ये दोनों फ़ोन में इंस्टॉल हो चुका है। अब इसके बाद हमें ओपन पर क्लिक करके इस ऐप को ओपन करना है। अब इसके बाद यहाँ पर ये कुछ इस तरह से आ जाएगा। नीचे हमें एग्री पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें नो थैंक्स पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें कुछ ऐसे अनुमति दे देना होगा, जिसके लिए हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर हमें इसे files को ऐसे अलाउ करना है। इसे हमें दोनों फ़ोन में जो है इसे चालू कर देना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें इस सबको अलाउ कर देना है। वाइल यूजिंग द ऐप पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर हमें इन सबको अलाउ कर देना है। अब इसके बाद यहाँ पर ये ऐप जो है कुछ इस तरह से ये ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर ये पहला फ़ोन है और ये दूसरा फ़ोन है। यहाँ पर हम पहले फ़ोन से दूसरे फ़ोन में files को ट्रांसफ़र करेंगे। तो इसके लिए हमें जिस फ़ोन से हमें भेजना रहेगा उस फ़ोन में हमें सेंड पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो भी आपके फ़ोन में files होगा, जैसे photo, audio, video, आप यहाँ से जो है ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम कुछ photo को ट्रांसफ़र करेंगे। तो यहाँ पर हमें जो भी ट्रांसफ़र करना रहेगा उसे हमें पहले सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम जो है photo को हम पहले सेलेक्ट कर लेते हैं। Photo को यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेते हैं। Photo को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से अगर आप चाहें और भी कुछ ट्रांसफ़र करना, जैसे आप apps ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो अपने apps को भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से आप चाहें तो music को भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अब इसके बाद हमें जिस फ़ोन में files को प्राप्त करना रहेगा उस फ़ोन में हमें रिसीव पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर ये तीन सेटिंग है जिन्हें हमें चालू करना है। तो यहाँ पर हम इसको चालू कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें वाईफाई और ब्लूटूथ को भी चालू कर देना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये कुछ इस तरह से आ जाएगा, इसे हमें अलाउ कर देना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें जिस फ़ोन से फाइल ट्रांसफ़र करना है, जो पहला फ़ोन है, इस फ़ोन में भी हमें इन तीनों सेटिंग को चालू करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो हम इसे भी चालू कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें जिस फ़ोन में ये ट्रांसफ़र करना है उसका जो भी क्यूआर कोड होगा यहाँ पर हमें इसे स्कैन कर लेना है। स्कैन करने के बाद हमें कनेक्ट पर क्लिक कर देना है। कनेक्ट पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर ये फाइल ट्रांसफ़र होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ये photo ट्रांसफ़र यहाँ पर ये हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर ये जो भी आपके जो भी आप ट्रांसफ़र करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह से ये ट्रांसफ़र होना शुरू हो जाएगा। तो इस तरीके से आप चाहें तो बहुत ही आसानी से आप share मी के जरिए आप दूसरे फ़ोन में आप फाइल ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान तरीका है। तो अगर आपको ये video अच्छा लगे तो video को लाइक जरूर करें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।